दूध वाली बहू। महातो जी के पति का उनकी जवानी में ही स्वर्गवास हो गया था। उनका एक बेटा था राजू और बेटी चिंकी। उन दोनों को पालने के लिए उन्होंने गाय और भैंस पालकर उसका दूध बेचने का काम शुरू किया था और उससे ही उन्होंने अपने बच्चों की परवरिश की। चिंकी की तो शादी हो चुकी थी, वहीं राजू की शादी की उम्र हो चुकी थी।
बेटा राजू, अब तू भी जल्दी से ब्याह कर ले ताकि घर में बहू आ जाए और मेरा ख्याल रखे। अब बूढ़ी हो गई हूँ बेटा, कब तक घर अकेले संभालूं।
हाँ माँ, लेकिन कोई लड़की पसंद ही नहीं आती, क्या करूँ?
अरे मिल जाएगी कोई अच्छी सी लड़की।
तभी पड़ोसन विमला वहां आती है।
मिल जाएगी नहीं, समझो मिल गई। <laughs> पड़ोस गांव में गबरू तबेले वाले की बेटी है कमली, उनका खानदानी दूध का बिजनेस है। आएगी तो बिजनेस भी दोगुना हो जाएगा। कहो तो बात चलाऊं।
जात बिरादरी वाली है, दूध वाले घराने से है, तो देर किस बात की, कर ले बात।
फिर विमला राजू और कमली के रिश्ते की बात करती है और दोनों परिवार की रजामंदी से कुछ ही दिनों में दोनों की शादी हो जाती है। घर में सब कुछ ठीक चल रहा था। कमली ने घर बखूबी संभाल रखा था। फिर एक दिन अचानक से महतो की तबीयत खराब हो जाती है।
आज तो मैं दूध बेचने नहीं जा पाऊंगी, अब क्या करूं मैं। कमली बेटी, तू भी तो दूध वालों के खानदान से आई है ना, बहू तुझे तो काम के बारे में सब पता ही है। आज मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही, एक काम कर, आज तू जाके गाय का दूध निकाल कर बेच दे।
ठीक है माँ जी। फिर कमली अपने सास के बताए काम में लग जाती है। ऐसे कुछ दिनों तक सास की तबीयत ठीक ना होने के कारण कमली ही उनका काम संभालती है। फिर एक दिन,
बहू, अब मैं सोच रही हूँ अपनी सारी जिम्मेदारी और सारा मालिकाना हक तुझे दे दूँ। मैं बूढ़ी, क्या भरोसा कब भगवान के घर का बुलावा आ जाए।
अब आप कह रही हो तो आपकी बात कैसे टाल सकती हूँ माँ जी। और इसके बाद दूध बेचने का काम महतो की जगह कमली करने लगती है। ये क्या है, गाय रोजाना सिर्फ दो ही बाल्टी दूध देती है और इतने से क्या होगा? एक काम करती हूँ, इसमें पानी मिला देती हूँ, किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा। अब कमली दो बाल्टी दूध में पानी मिलाकर उसे चार बाल्टी बना देती है और लोगों को दूध बेचती है।
क्या बात है कमली, आज दो बाल्टी की जगह चार बाल्टी दूध लेके बैठी है, नई गाय खरीदी क्या?
अरे नहीं सुधा, गाय हमारी ज्यादा दूध देती है आजकल। <laughs> वो तो दूसरे कस्टमर को भी देते थे ना, इसलिए दो ही बाल्टी बेचते थे। अब उसे देना बंद कर दिया तो सभी बेचना पड़ेगा, है ना?
अच्छा अच्छा ठीक है।
फिर कमली सारा दूध बेचकर घर आ जाती है। क्या बात है कम्मो रानी, बड़ी खुश नजर आ रही हो आज तो।
हम कम्मो नहीं कमली है, समझी जी। और काहे ना हो खुश, दूध में ज्यादा मुनाफा हुआ है आज, ये देखो।
इससे पहले कि राजू उससे कुछ पूछता, वो वहां से चली जाती है।
आज गाय ने ज्यादा दूध दिया होगा।
हम्म। अब कमली रोजाना दूध में ढेर सारा पानी मिलाने लगती है और दूध के दाम भी पहले से बढ़ा देती है।
ए कमली, आजकल दूध इतना पतला क्यों देती है?
अब हम गाय थोड़ी ना है जो हमें पता होगा। जो दूध गाय देती है हम तो वही बेचते हैं ना सेठ जी।
महा तो काकी जो दूध बेचती थी बहुत अच्छा होता था और उसे पीने से ताकत आती थी। यह तो बिल्कुल पानी जैसा लगता है।
तो पानी समझकर ही पी लिया करो ना। अब दूध को पानी बता रहे हो तो हम का जवाब दे। अरे जाओ भी, हमें और ग्राहक देखने हैं।
कुछ तो गड़बड़ कर रही है ये कमली, इसकी बातों से तो ऐसा ही लग रहा है।
वहीं दूध से होने वाले मुनाफे से अब कमली नई नई साड़ी और गहने खरीदती है।
सासू माँ देखिए, आज मैंने पूरे दस हजार की बनारसी साड़ी ली है।
बहू, तेरे पास इतने पैसे कहाँ से आए? दूध में तो इतना मुनाफा नहीं होता।
अरे कैसे नहीं होता माँ जी, आप ठहरी गाय जैसी सीधी, इसलिए ग्राहक आपको मूर्ख बनाकर सस्ते में दूध ले जाते थे। अब मैं हूँ तो अपने तरीके से दूध बेचती हूँ, आपको तो पता ही है दूध वाले के खानदान से हूँ मैं।
इसीलिए तो तुझे बहू बनाकर लाई, ताकि मेरे बाद तू सारा काम संभाल सके।
वहीं कमली दिन पर दिन दूध में ज्यादा पानी मिलाने लगती है, जिससे ग्राहकों की कंप्लेंट बढ़ जाती है और सभी रोज कमली को चार बात सुना कर जाते हैं। फिर एक दिन,
अरे ओ कमली, ये क्या है? आधा लीटर दूध में एक लीटर पानी? तेरी वजह से मेरे बच्चे की तबीयत खराब हो गई। अरे कई दिनों से देख रहे हैं हम, एकदम बेकार दूध बेचती है, कोई स्वाद ही नहीं आता। महातो काकी अच्छी गुणवत्ता वाला दूध बेचती थी।
तुम लोग कैसे कह सकते हो कि ये दूध बेकार है? अरे गाय जो देगी वही बेचेंगे ना हम।
लेकिन पानी मिलाकर।
क्या मतलब है तुम्हारा? मैंने कोई पानी वानी नहीं मिलाया।
अच्छा, तो फिर ये क्या है?
मनोहर सभी को एक वीडियो दिखाता है जिसमें साफ दिख रहा था कि कमली दूध में मिलावट कर रही है। ये देखकर कमली का सर शर्म से नीचे झुक जाता है।
क्यों कमली, अभी तो बड़ी डींगे हाँक रही थी, अब क्यों चुप हो गई? सुधर जा कमली, वरना ठीक नहीं होगा। लोगों की सेहत के साथ खिलवाड़ करना बंद कर दे।
इसका धंधा ही बंद कर देना चाहिए। हाँ।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी मत करो, हाँ, मैं कभी ऐसा नहीं करूँगी, मुझे माफ़ कर दो। अब से कभी दूध में ना कोई कंप्लेंट नहीं आएगी। हाँ।
इस बार छोड़ रहे हैं, लेकिन अगली बार ऐसा कुछ हुआ तो ठीक नहीं होगा।
इस तरह सभी कमली को वार्निंग देके वहां से चले जाते हैं। अगर बिना मिलावट का दूध बेचने लगी तो मेरी तो कमाई ही बंद हो जाएगी, फिर वही गरीबी और कंजूसी करके जीना होगा। ना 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 ना, कुछ तो उपाय करना होगा। अगले दिन।
क्या बात है कमली, बड़ी जल्दी सुधर गई। कल का दूध एकदम गाढ़ा था, एकदम मलाईदार था।
पहले से भी अच्छा दूध था।
आज एक लीटर दूध ज्यादा दे देना।
मुझे भी दो लीटर एक्स्ट्रा देना। इस तरह सभी कमली के दूध की तारीफ करके एक्स्ट्रा दूध लेकर जाते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं और लोगों को दूध में कोई कंप्लेंट नहीं आती। फिर एक दिन अचानक से,
अरे कमली, दूध में क्या मिलाती है? जब से मेरे बेटे ने दूध पीना शुरू किया है उसकी तबीयत खराब ही होती जा रही है।
मेरे पति की भी तबीयत खराब हो रही है इस दूध के कारण।
अब तो दूध की गुणवत्ता भी अच्छी है, कोई गोलमाल भी नहीं करती मैं। जाओ जी यहाँ से, तुम्हारे घर में लोगों की तबीयत खराब है तो डॉक्टर को दिखाओ, मुझे हर बार दोष क्यों देते हो? इसके बाद सभी चुपचाप वहां से चले जाते हैं। लेकिन एक दिन अचानक से सुधा का बच्चा खाना पीना बंद कर देता है और वो उसे डॉक्टर के पास ले जाती है।
डॉक्टर देखिए ना, इसे क्या हुआ है, कुछ भी खा पी नहीं रहा, बस उल्टी और जुलाब कर रहा है।
इसके कुछ टेस्ट करने होंगे तभी पता चलेगा कि वो ऐसा क्यों कर रहा है।
जिसके बाद डॉक्टर कुछ टेस्ट करते हैं और रिपोर्ट आने के बाद
रिपोर्ट्स के मुताबिक यूरिया का सेवन करने के कारण बच्चे की तबीयत खराब हुई है। आप कहीं बच्चे को यूरिया वाला दूध तो नहीं दे रही? ये गैर कानूनी है, पता है ना?
मैं अपने बच्चे के साथ ऐसा क्यों करूंगी? मुझे लगता है ये उस दूध वाली का काम है।
डॉक्टर सुधा के बच्चे का ट्रीटमेंट करता है और सुधा उसे लेकर घर आ जाती है। अब अगले दिन सभी लोग प्लान बनाकर सुबह सुबह ही कमली के तबेले में पहुंच जाते हैं, जहां कमली दूध में यूरिया मिला रही होती है और उसे ऐसा करते हुए सभी रंगे हाथ पकड़ लेते हैं।
क्यों रे कमली, तुझे पहले ही समझाया था ना, लोगों के सेहत के साथ खिलवाड़ मत करना।
तेरे कारण हमारे घरों में सबकी तबीयत खराब होने लगी।
अब तो इस कमली को यहाँ से निकालना ही होगा।
तू जानती है ना, ऐसा करना गैर कानूनी है। अब तो तुझे पुलिस के हाथ में ही देना होगा, तभी तेरा मिलावट का काम बंद होगा।
इस तरह सभी लोग कमली के खिलाफ पुलिस कंप्लेन करने का फैसला करते हैं और उसकी दुकान के सामने बहुत हंगामा करते हैं। ये सब देखकर महातो और राजू भी वहां पहुंच जाते हैं और उन्हें जब कमली की करतूत का पता चलता है तो उन्हें उस पर बहुत गुस्सा आता है।
आप सभी इसे माफ कर दीजिए, अब से ये ऐसा कुछ नहीं करेगी।
हाँ प्लीज़, ये पुलिस कंप्लेन ना करें, हम बहुत शरीफ परिवार से हैं। महातो जी इतने सालों से हमें दूध देते आ रही है और हम इनकी बहुत इज्जत करते हैं, इसलिए हम इसे जाने देते हैं, वरना हम इसे इस बार नहीं छोड़ते।
ठीक है, हम पुलिस कंप्लेंट नहीं करेंगे, लेकिन अब इसका दूध का धंधा और नहीं चलेगा।
जिसके बाद सभी मिलकर कमली का दूध का धंधा हमेशा के लिए बंद करवा देते हैं और वो घर पर बैठकर रोती रहती है।